So hey guys, आज हम बात करने वाले हैं 2020 में आई एक horror series पर जिसका नाम है 30 coins दोस्तों ये एक बहुत ही तगडी series है जिसमें काफी ज़्यादा twist and turns है और इसमें good and evil के बारे में भी हमें काफी कुछ बताया गया है इस series की IMDB rating है 7.2 out of 10 and इसे rotten tomatoes पर मिले है 89% और दोस्तों मैं इस series की कहानी आपको सुनाने के लिए बहुत ज़्यादा excited हो because ये काफी ज़्यादा मुझे पसंद आई और इस series को मैं आपको दो parts में explain करूंगा आज हम 8 episodes में से पहले 4 episodes को detail में जानेंगे and guys I guarantee कि आपको ये series काफी पसंद आएगी ये series HBO Europe में release हुई drama series है जिसे हम आज जानेंगे तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस channel पर new है तो channel को subscribe करके bell icon all पर कर दे ताकि आपको ऐसी ही interesting videos की notification सबसे पहले मिले तो अब बिना देर किये चलते हैं सिधा वीडियो की तरफ शो के intro में हम God के बेटे Jesus Christ का crucifixion देखते हैं जहाँ Judas ने उन्हें betray किया था उसके लिए Roman authorities ने उसे 30 silver coins इनाम में दिया था crucifixion के बाद Judas को सब लो गदार कहने लगे थे जिसके guilt में वो suicide कर लेता है और Roman authorities ने Judas को जो 30 silver coin दिये थे वो suicide के बाद उसके हातों से गिर जाते हैं और गाइज इसी 30 coins पर ये पूरी series based है फर्स्ट एपिसोड की starting Switzerland में होती है जहाँ एक old gunman एक bank में आता है अंदादून firing करके वहाँ के एक locker को लूटता है जिसमें Judas का एक silver coin था और गाइज ये एक coin उनी 30 silver coins में से था जो शुरुआत में Judas के suicide के बाद नीचे गी रहे थे strangely इस आदमी पर गोलियों का कोई भी असर नहीं हो रहा था एज उसे दरजोनों गोलिया लग गई थी पर फिर भी वो नहीं मरता लेटर इसे हम एक priest के साथ देखते है जो इससे वो coin ले लेता है coin देखे ही वो आदमी मारा जाता है और ऐसा लग रहा था मानो ये बंदा possessed था और इसी के चलते उस पर गोलियों का असर नहीं हो रहा था अब स्टोरी स्पेन की एक स्मॉल टाउन पेडराजा में स्टार्ट होता है जिसका मेर पाको था उसकी वाइफ का नाम था मेर चे जो एक meat processing factory की ओनर थी यहाँ पर हम एलीना नाम की एक वेटर्नियन को देख पाते है जो एक कव की डिलेवरी कर रही थी जहाँ कव ओनर एलन जो उसकी वाइफ कारमेन ताउन का पागल लड़का एंटोनियो और बाकी लोग भी आये हुए थे बहर बारिश के साथ तेज हवाय भी चल रही थी इसलिए एलीना कुछ पल के लिए कव शेड के डोर को क्लोस करने के लिए जाती है और वापस आकर डिलेवरी करती है बट शोकिंगली कव के बेट से कोई बचडा नहीं बलकि एक इनसानी बच्चा निकलता है इससे एलीना और बाकी सारे लोग दंग रहे जाते हैं और लोग डिलेवरी के वीडियो को मेर पाको को दिखाते हैं पाको भी इसे देख कर शोक में था उसे ही सुपरनेशरल लगत इसलिए उस बेबी को लेकर टाउन के प्रिस्ट के पास ले जाया जाता है इस टाउन के प्रिस्ट का नाम था फादर मैनियल वेरगारा जो हाली में इटली से हापर आया था ये प्रिस्ट थोड़ा सा कॉंट्रोवर्शल प्रिस्ट था वो बॉक्सिंग करता था लग रही थी इसमें सूपरनेशनल कुछ नहीं है एसा फादर बोलता है और फादर को एसा लग रहा था कि कोई अपने बेबी को डिस्पोस करना चाहता है और इसलिए उसने ये ट्रिक खेली पाको का शक उसकाव उनर्स पर जाता है बट उनके खिलाफ कोई भी पक्का प्रेगनंट है और वो बेबी उसका नहीं है उस वीडियो को केरफुली देखने पर पाको का शक अब पागल लड़का एंटोनियो पर जाता है एंटोनियो चर्च में था जहाँ पर फादर वैरगरा उसे चोरी करते हुए पकड़ लेता है एंटोनियो कहता है कि पुराने प्रिस्ट मेरे दोस्त है मुझे आपको एक सीक्रेट बताना है और एंटोनियो चर्च में बनी हुई एक सीक्रेट बंकर को दिखाता है जो बंकर नाजिस से बचने के लिए बनाई गए थी वार के समय में लेटर उस रात एंटोनियो चर्च टावर पर चड़ जाता है बेल कि ये बेवी असल में एविल है ये फ़ादरवर्गरा के पापो का नतीजा है घ्र 2021 को सम्हाव कन्विंश करके उसके हाथ से बेवी ले लेती है यही पर अंटोनियो व्यर्गरा से कहता है मैं ये सब तुमहरे लिए कर रहा हूँ और ये बोलकर वो उपर से कूच जाता है and severely injured हो जाता है नीचे पाको को एंटोनियो के body से exorcism का एक book मिलता है एलिना को एक box मिलता है जिसमें एक silver coin था जिसे वो छुपा लेती है अब गाईज ये वही 30 silver coins में से एक silver coin था जिसे हमने शुरुआत में देखा था लेटर hospital में ए बहुत ही जल्द हमें clear होगा पाको को पता चलता है फादर वर्गरा एक exorcist था जिसने exorcism करते वक्त एक लड़के गिया कोमो को मार डाला था और इसी के चक्कर में फादर वर्गरा दो साल के लिए जेल भी गया था अब गाईज आप लोग ये गिया कामो नाम के लड़के को याद रखना जो exorcism करते वक्त मारा गया था एलेना अब अपने पास के कोई को वर्गरा को दिखा कर पूछती है कि क्या ये कोई उसका है वर्गरा उसे कहता है कि वो कोई exorcism करते वक्त गिया कोमो नाम के लड़के के हाथ से निकला था वो जूट बोलता है कि इसका काफी ज़्यादा खतरनक एंड इंपोर्टन था वह एलिना को काइन वापस कर देता है लेटर एलिना एलेंजो के घर उस बेबी को देखने जाती है जो स्ट्रेंजली बहुत बड़ा हो चुका था और ये चोटा सा बच्चा एक दो दिन में ही आठ साल के बच्चे की तरह इंड वन्षा और पन वाया था जिसे हमेशा वह अपने पास ही रखती थी ईलन्जो कार्में की बिहेवीयर से डर कर उस बच्चे को मारने जाता है पकृत कार्में उसे जान से मार देती है जलिटर एलिना और पाको उनके घर पर आते है और कार्में उन पर भी हमला करती है पाको को पकड़ कर उसे उल्टा लटका दिया जाता है। एलिना पुलीस एंड फादर वर्गरा को लेकर वापस वहाँ पर आती है। जहां कार्मेन वर्गरा को देख कर कहती है। तुम हमसे नहीं बच सकते। हम लोग तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेंगे। तुम किसी भी टाउन में छोपो, हम तुमें वहाँ पर ढून लेंगे। क्लियरली यहाँ पर कार्मेन पोजेश्ट थी, वो सब पर हमला करने लगती है। पुलीस ओफिसर पैनिक में उस पर गोली चला कर उसे जान से मार देता है। एम्बिलन्स में पाको को रख दिया जाता है, जो काफी ज़्यादा जखमी था, और उसी के साथ में उसी एम्बिलन्स में कार्मेन की लाज भी रखी हुई थी। फादर वेरगरा एंड एलिना उस बच्चे के रूम में जाते हैं, जहां सिर्फ उस बच्चे की स्किन पड़ी हुई थी, वो बच्चा सीलिंग फाड़ कर वहां से भाग चुका था। एलिना को कुछ समझ नहीं आता कि आखिर में ये सब क्या हो रहा है। एंबिलन्स में कारमैन जो मर चुकी थी, वो अचानक से जिन्दा हो जाती है, वो पाको की वाइफ मर चे एंड पाको पर हमला करने लगती है, और जब एंबिलन्स रास्ते से जा रही थी, अचानक से एंबिलन्स पर एक सिक्स लेग वाला बड़ा सा क्रियेचर हमला करता है जो kind of spider की तरह लग रहा था और इस हमले के चलते ambulance का accident होता है और कार्मन इस creature को देख कर बोलती है कि मेरा बेटा मुझे लेने के लिए वापस आया है और वो वहाँ से उस creature के साथ चली जाती है उदर चर्च में फादर वेरगरा अपने weapon vault में से कुछ bullets को निकालता है चुपी होई थी वेरगरा holy water में bullets को डूबो कर प्रे करते हुए सारी की सारी bullets को कार्मन पर चला देता है जिसके चलते इस बार finally holy water में bullets डूबोने के चलते कार्मन फाइनली मारी जाती है जिसी ही वरगरा बोडी को लेकर वहाँ से जाने लगता है तभी वो जो क्रियेचर यानि के कार्मन का बेटा था वो क्रियेचर वहाँ पर आता है एलेना पर हमला करके वो उससे वो coin चीनने लगता है बट तबी पाको एलीना को कॉल करके बताता है कि Bock की जो टेलिसमान याणि कि वो चोटी सी जो डॉल थी उसे तुम डिस्ट्रॉय करो को एज उस creature की जान उसी डॉल में थी जैसे ही एलिणा उस टेलिसमैन को तोड़ने लगती है वो creature वहाँ से भाग जाता है एंड फाइनली एलिणा उस डॉल को पूरी तरिके से तभा कर देती है इस सब से एलिणा सदमे में थी और एलिणा ये सारी के सारे बाते वादर वरग नहीं है वो इस कोईन की डीप स्टडी करना चाहती थी और इसी के साथ एपिसोड वन यहाँ पर एंड होता है तो गाइस बेसिकली फादर वर्गरा को एक सॉर्सिजम करते टाइम एक कोईन मिलता है जिसे गिया कामो नाम के एक लड़के ने हेल से चुराया था और गाइस एक पावरफुल कल्ट था जो सभी के सभी 30 कोईन को कलेक्ट कर रहा था किसी मकसद के चलते और इस कल्ट के पास पहले से ही कुछ कोईन पड़े हुए थे और ये कोईन पावरफुल मैजिकल अबजेक्ट्स थे जिसके चलते स्पेल कास्टिंग, माइन कंट्रोल, रियालिटी बेंडिंग जैसे सुपरनेश्रल एबिलिटीज मिलती थी, यही कल्ट फादर वेरगरा को डरा रहा था और इसी कल्ट ने शुरुवात में गाए के पेट से उस बच्चे को जनम दिया, ताकि वो कार्मैन और इस बच्चे के यह क्रियेचर के मदद से फादर वेरगरा को ड इखवे नाम के एक रेज कोर्स उनर के लिए काम कर रही थी, यह टाउन का सबसे अमिर बंदा था और एलीना उसके घुरो की डॉक्तर थी, और यहाँ पर हमें ये पता चलता है कि एलीने का हजबेंड था जो दो साल पहले अपने आप मिसिंग हो चुका था, जिसके बारे म इन बच्चों के गेम में गिया कामो नाम का घुष्ट आता है जो इटली से था और आप लोगों को गिया कामो याधी होगा, जी हाँ गाइज वही जिसके हाथ से वो कॉइन निकला था, इस गेम को खेलते दोरान अचानक से सब कुछ ब्लैक आउट हो जाता है और इन सब द पर भी नहीं मिलती, सोले की एक फ्रेंड एलवीरा से एलिना को ये पता चलता है कि गेम में उन्होंने गिया कामो नाम के एक घुष्ट को इनवोक किया था, गिया कामो का नाम सुनते ही एलिना का शक सीधा फादर वरगेरा पर जाता है, एस गिया कामो उसी बच्चे का ना जहां वो कहती है, अगर तुम लोगों को मुझे बाहर निकालना है, तो ओईजा गेम को वापिस से खेलो, तो सारे के सारे दोस्त फिर से वो गेम खेलने लगते हैं, और इस बार इन बच्चों के साथ, एलिना भी शामिल होती है, इस बार गेम के जदिए एलिना को एक मेसे लोग वापस कर देते हैं, यानि कि गाई सोले को ये कल्ट मेंबर्स अधर साइड आफ द वर्ल्ड में लेकर गए थे, वापस आने के बाद सोले नॉर्मल नहीं थी, वो कुछ पल के लिए पजेश्ट थी, उसे लोगों के चेहरे के आसपास एक औरा दिखने लगी थी, जि पने रूम में ही सुसेड करने की कोशिश करती है, बट उसी टाइम, फादर वर्लगेरा, एलिना एंड पाको आकर उसे बचा लेते हैं, सोले फादर वर्लगेरा से कहती है, कि वो लोग मेरे माइंड में है, मुझे परेशान कर रहे हैं, उन्हें जो चाहिए वो उन्हें दे दो, नहीं तो वो सारे के सारे कल्ट मेंबर्स, पूरे टाउन के लोगों को परेशान करते रहेंगे, ताकि उन्हें ये कोईन मिले, कल्ट उसके माइंड को कंट्रोल करके वर्लगेरा को डराने के कोशिश कर रहा था, नेक्स डे इविनिंग, सोले पोजे स्टेट में वर्ल एलिना के घर पर जाता है, वहाँ वो कॉइन डुनने लगता है, ताकि वो सोले को वो कॉइन दे सके, तब एलिना घर पर नहीं थी, कुछी देर में एलिना रॉकवे के साथ अपने घर पर आती है, तो वो देखती है कि सोले की जीग जो है वो कटे हुए है, और सोले को इसक उसके जरीए एलिना के घर को हवा में उड़ाने लगता है फादर वर्गेरा को ये बात समझ आ जाती है और वो सोले को शांत करने लगता है वो काफी प्रेयर्स करता है फाइनली सोले शांत होती है अपने पॉजेशन से बाहर आती है एलिना रॉक्वे को हुस्पिटल में एलिना से कोईन लेना चाहते थे और गाइज मैं आपको पहले ही बता दू कि शुरुआत में हमने एक ओल्ड मैन का सीन देखा था जहां उसने एक लॉकर लुटा था और गाइज उस लॉकर में भी एक कोईन था तो इस बात से तो हमें ये बात क्लियर होती है कि गाइज ये तीज कोईन जो थे वो पूरे दुनिया के अलग-अलग कोने में थे और ये कल्ट मेंबर्स पूरे दुनिया से इस कोईन को कलेट कर रहे थे और हर एक कोईन मिलते ही इनकी जो सुपरनेशनल शक्तिया थी वो बढ़ती ही जा रही थी एपिसोड टू यहाँ पर एंड होता ह एपिसोड 3 के स्टर्टिंग में हम एक हिंचमैन को न्यू यॉर्क में देख पाते हैं वो एक जेविज ज्वेलरी ओनर को मार कर उसके कलेक्शन में पड़ी हुई एक कोईन को उठा लेता है उधर पेटजारा टाउन में पैरनॉर्मल एक्टिविटीज बढ़ने लगी थी टाउन के एक आदमी थोमस के घर पर एक ओल्ड मिरर था जिसके अंदर एक किताब दिखने लगती है जो असलियत में नहीं थी बट मिरर में वो दिख रही थी एलिना उसके ग्रीक नाम को पहचान जाती है जिसका मीनिंग गॉस्पेल अफ जूडस था गॉस्पेल अफ जू क्या क्रिस्चैनिटी के एक कल्ड के लोग ये मानते हैं कि जूडस ने जीजस को धोका नहीं दिया था बलकि जीजस के कहने पर ही उसने उन्हें सूली पर चड़ाया उसके धोके से ही जीजस सूली पर चड़े और लेटर तीन दिन बाद उनका पुनरजनम हुआ गॉड़ अल पावर है इसलिए गोड को धुका देना नामुम्किन है एसा इस कल्ड का कहना था और एसा ही इस बुक में भी लिखा हुआ था और गोड नहीं जूडस को एसा करने के लिए कहा ताकि लोगों का उन पर और भी ज़्यादा विश्वास हो बट वेटिकन चर्च इस लोज लेटर वर्गरा उस मिरर को चेक करने जाता है पूरी रात वो उसी मिरर के सामने बेठा रहता है पाको ने वहाँ पर सिसी टीवी लगवाया था जिसके एक वीडियो फ्रेम में हम दूसरे फादर वर्गरा को भी देख पाते है और वो लोग डेविल को इविल नहीं मानते थे उनकी पावर बढ़ गई थी और वो लोग अब किसी को भी जिन्दा कर सकते थे इस मिरर को उन्होंने एक पोर्टल में कनवर्ट कर दिया था वो लोग अब फादर वर्गरा को किड्नैप करके उसके प्लेस पर एक फेक वर्गरा को रियल वर्ड में डाल देते हैं और इ गरीबी, भुकमरी, डीजीज, वर, एक्ट्रोसिटीज जैसे सब इविल है जिसे गौड कभी नहीं रोकता मतलब बुरे लोग या एविल भी गौड के ही डिवाइन प्लान का हिस्सा है एसा ये फेक वर्गरा बोलता है सिंपल लैंग्वेज में कहे तो मान लीजिए ये व एविल को बनाया है और वही इनके एक्शन को डिरेक्ट कर रहा है यानि के गाए ये जो फेक वर्गरा था इसने आते ही पूरी तरीके से माइंड को डायवर करना स्टार्ट कर दिया था काइनेटीज दुनिया में एविल को बढ़ाना चाहते थे और उन्हें लगता था कि वो बगवान के काम में साथ दे रहे है और उन्हें ये भी लगता था कि उन्हें भी गौड नहीं बनाया है वो भी एक विलन के रूप में गौड शिर्फ गुड नहीं है बलकि गौड एक एविल भी है ऐसा इन्हें लगता था काइनेटीज से स्टित्वा में है वो वेटि कि उन अबजेक्ट्स को मानते हैं जिन अबजेक्ट्स के जरिये जीजस को सूली पर चढ़ाया गया था याने के वो कील जो उनके हाथ पर ठोके गए थे और वो सारी चीज़े जिसके चलते जीजस को तकलिफ हुई थी और गाइज इस कल्ट का ये मानना था कि जूरस की 30 कोई जिस किसी के भी पास होगी वो लोग जीजस की ही तरह पावरफुल बन जाएंगे और ऐसा माना जाता है कि नेपोलियन के पास भी ये 30 कोईन थी और इस कल्ट के मुताबिक हिटलर के पास भी ये 5 कोईन थी और इसलिए वो एक डिक्टेटर बना था ये फेक वरगरा एलीना से उस कोईन को वापस मांगता है और ये सारी कहानी सुनकर एलीना एंट पाको भी काफी डायवर्ट हो चुके थे यहाँ पर वरगरा फुल कॉन्फिडंस में सब कुछ एक्स्प्लेन कर रहा था जिससे एलीना को उस पर थोड़ा सा शक तो होता है विकाज वो फादर वरग वरगरा कभी भी सारी बाते खुल कर नहीं कहते थे जब एलीना कोईन देने जाती है तो वो नोटिस करती है कि फादर वरगरा के हाथ में जो वाच है वो उल्टा चल रहा है सेकंड्स की जो सुई थी वो एंटी क्लोकोईस घूम रही थी उसे यकिन हो जाता है कि ये असली फादर वरगरा नहीं बलकि फेक है वो उस पर हमला करके अपने क्लिनिक में चुप जाती है और उसके साथ साथ पाको भी आ जाता है फेक वरगरा अब किसी भी हाल में इस कोईन को चाहता था इसलिए वो टाउन के सभी लोग के माइंड कंट्रोल करके उनसे एलीना के क्लिन की जो बुक थी उसको मिरर पर थ्रो करती है तो उसमें एक ओपनिंग खुलता है यह लोग उस ओपनिंग के जरीए अदर वर्ल्ड में जाते हैं और उस प्लेस में ऐसे कई और सारे मिरर्स थे जो बेसिकली हर जगह पर जाने के पोल्टल्स थे और यह पोल्टल्स हमें सिर् था फैबियो सैंटारो और इस चीफ के साथ 12 और कल्ट मेंबर्स थे जिनके पास भी एक एक कोईन पढ़ा हुआ था मीनिंग हमें यहाँ पर यह पता चलता है कि इन कल्ट मेंबर्स के पास अब तक 13 कोईन आ चुके है और 14 जो कोईन था वो एलिना के पास पढ़ा हुआ था और इनी कल्ट मेंबर्स ने ओरिजनल फादर वर्गेरा को भी बंदी बनाया हुआ था एलिना इन सब को देख कर डर जाती है एज उसने इन सब को ओईजा गेम में भी देखा था इनी लोगों ने उसे एक मेसेज दिया था जब वो उन बच्चों के साथ ओईजा गेम खेल रही थी वो एन्ट पाको इन कल्ट मेंबर्स को अपना कोईन दिखा कर डिस्ट्रेक्ट करते हैं और जैसे ही ये 13 के 13 कल्ट मेंबर्स डिस्ट्रेक्ट होते हैं जो ओरिजनल वर्गेरा था वो भाग कर मिरर को तोड़ कर उस पोर्टल से भार आ जाता है तीनों लोग वापस से अपने ही होम टाउन में वापस से आ जाते हैं और जैसे ही वो अपने ओरिजनल वर्ड में वापस आते हैं जो फेक वर्गेरा बाहर था वो अपने आप गायब हो जाता है लेटर एलिना इस कोईन से डर कर उसे ब्रीच से नदी में फेक देती है और जो सारे के सारे लोग एलिना के क्लिनिक पर हमला कर रहे थे वो भी नॉर्मल हो जाते है और यही पर एपिसोड 3 एंड हो जाता है एपिसोड 4 के स्टार्टिंग में हम देखते है और रफ काइनेट इसको एक और कॉइन मिलता है यह कॉइन एक इंशेंट जीजस की स्टैचू में चुपाया गया था टाउन के सभी लोग इस बात से हैरान थे कि एसे के से सबने मिलकर एलिना के क्लिनिक को तोड़ा और उन्हे कुछ भी याद नहीं था विकाज वो फेक वरगेरा के कंट्रोल में थे वो क्लियरली इसको एक एबनॉर्मल इवेंट मानते थे जिसका जवाब वो मेर पाको से चाहते थे पाको के वाइफ मर्चे कहती है कि टाउन में जो कुछ भी अजीब हो रहा है वो फादर वरगेरा क के आने के बाद से ही स्टार्ट हुआ है इसलिए उन सब को एक दूसरे नॉर्मल प्रिष्ट की डिमांड करनी चाहिए सब लोग इस बात से सेमत होकर रिजॉल्यूशन पास करते हैं और फादर वरगेरा को निकाला जाता है और इस एपिसोड में हमें फादर वरगेरा स्टड़ी करना चाहते थे इसके लिए सेंटोरो ने एक आदमी को कैद किया था जो क्लेम करता था कि वो डेविल का एजन्ट है उसका नाम एंजलो था एंजलो केता है गौड गुड है एंड इविल भी है उसी ने एविल को भी क्रियेट किया डेविल एंड उसके एंजल्स को डेविल वर्ल्ड में एविल को स्प्रेड करता आ रहा है क्योंकि गौड नहीं उसे इस काम के लिए बनाया था बट वेटिकन चर्च इस थियोरी को एकसेप्ट नहीं करता एसा इस एजन्ट का कहना था सैंडरो को इस आदमी की बाते फेक लगती है इसलिए उसे प्रूफ पर आग लगा देता है और कुछी सेकंड्स में उसके पूरी शरीर में आग लग जाती है और वो इसके गाल से लेकर आधा शरीर जला देती है एंजलो कहता है यदि कोई गौड की सच्चाई जानना चाहता है तो उन्हें पहले डेविल को जॉइन करना होगा वो हेल की एक दोर को ओपन करता है फैबियो सेंटरों को ये लौजिक ठीक लगता है और इसलिए वो पहली बार और आफ को उसी समय जॉइन कर लेता है बेसिकली इस और इस और इसे चर्च को उखाड फेकना और उसके जगह एक एसी चर्च को इस्टैबलिश करना जहां डेविल की प्रूरे थे जिससे पुरे वर्ड के लोगों का माइन कंट्रोल किया जा सकता था यहां डेविल के डीमन्स भी कल्ट की मदद कर रहे थे फादर सैंडरों प्रेजेंटली वेटिकन के एक जेल में था और गाइस जेल में पेयानियन के बहुत दर्ध होता है और इसलिए वहा पर गया था ताकि जेल में उसे कोई भी पकड़ ना पाए अब फादर वर्गेरा उससे मिलके उसके साथ हो रही सारे इवेंट्स को एक्स्प्लेंड करते है सैंडरों उसे सीरिया में चुपने का एडवाईस देता है क्योंकि सीरिया में भी वार चल रहा था और वहां पर क विल और कल्ड का हेड सैंडरों नहीं आएगा एसा सैंडरों फादर वर्गेरा को बोलता है लेटर वर्गेरा दुनिया के सारे चर्च के हेड से मिलता है जो सबसे हेड फादर था और वर्गेरा उन्हें काइनेटिक्स के बारे में एक्स्प्लेंड करता है और सारी चीजे जानकारी तुम मेरे एक असिस्टंट को बताना जो मेरा सबसे करीबी असिस्टंट है तो जो हेड़ फादर चर्च थे वो अपने असिस्टंट को बुलाते हैं और फादर वरगेरा इस असिस्टंट को देखकर काफी शौक हो जाता है और डर जाता है विकाज़ गाईज चर्च हेड का असिस्टन्ट कोई और नहीं उस कल्ड का हेड सेंटेरो था जी हाँ गाईज यानि के हमें यहाँ पर यह पता चलता है कि काइनेटिक्स के जो लोग थे वो चर्च में भी पहुच चुके थे और वो काफी ऊची पोजिशन में भी पहुच च पता था कि यह असल में काइनेटिकस कल्ट का हेड है इधर टाउन हॉल में काइनेटिकस की एक वीच एक स्केरक्रों पर वीच्च क्राफ्ट करके उसे दिन्दा करती है एलेना जो है वो अभी सबसे तंग आ चुकी थी इसलिए वो अपने बोस रोके के साथ इस टाउन को सब्सक्राइब हो चुका था और अभी एक वीच ने स्केर्टरों पर विच क्राफ्ट किया जिसके चलते एक आदमी जिन्दा हुआ जिसकी शकल एलेना के पती से मिलती थी तो अभी आने वाले एपिसोड में बहुत कुछ होने वाला है और इसी के साथ एपिसोड फोर यहाँ पर एंड होता है नेक्स्ट वीडियो में बाकी चार एपिसोड को में एक्स्प्लेंड करूंगा यह सीरीज काफी लंबी है इच एपिसोड वन आवर से भी जादा लॉंग है इस सीरीज में हम काफी अच्छी तरीके से देख पाते हैं और इसी की बेस्ट पर यह पूरा शोब बनाया गया है तो दोस्तों यह थी 30 कोईन के पहले चार एपिसोड की कहानी इसमें हमने देखा कि कैसे फादर वरगेरा एलेना एंड पाको एक जूरस के कोईन को छुपा के रखते हैं ताक के पास 13 कोईन जो थे उसके चलते आई थी और आगे भी वो दो-तीन कोईन और भी चुरा कर कलेट कर लेते हैं अब भी उन्हें उस कोईन की तलाश थी जो एलिना ने पानी में फेक गया था अलसो हमने ये भी देखा कि काइनेटिक स्कल्ट का जो हेड था उसने वेटिकन च होता है ये आने वाले चार एपिसोड में देखने में काफी मज़ा आएगा तो दोस्तों मेरी आपसे गुजारिश है कि आप लोग इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइक ऑल पर कर दें ताकि आपको थर्टी कॉइंस पार टू जल्दी से जल्दी चाहिए तो नीचे एक कमेंट जरूर करें तो दोस्तों मिलते हैं अगली पार्ट टू वीडियो में तब तक के लिए पीस आउट